नमस्कार एंड welcome friend, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के इन्फॉर्मेशंस आपको मिलता रहे।
आज का जो ट्यूटोरियल है वो एक रिक्वेस्ट ट्यूटोरियल है रिगार्डिंग pagemaker से। यहाँ देख सकते हैं दीपांजन दत्ता ने कमेंट किया, सर इंचेस को Centimetre में कैसे करते हैं। और तो दीपांजन दत्ता जी को सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरा वीडियो देखा और आपने कमेंट किया। और सेम ये जो सवाल है, एक और व्यक्ति है, एक, एक और सज्जन है, उन्होंने भी मुझे कमेंट किया है, उनका नाम मैं लेना चाहूँगा। ये देखिए ऑल टाइप वीडियो सोहेब, इन्होंने भी लिखा है कि सीएम में कैसे करें। तो ऑल टाइप्स वीडियो सोहेब जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरा वीडियो देखा और आपने कमेंट किया। और ये जो प्रॉब्लम है कि Centimetre में कैसे करते हैं, तो जनरली क्या होता है जब हम लोग adobe pagemaker, ये देख सकते हैं adobe pagemaker 7.0 खुला हुआ है मेरा। यहाँ पे जब हम लोग फाइल में जाते हैं, न्यू में क्लिक करते हैं, तो यहाँ देखिए डॉक्यूमेंट सेटअप का डायलॉग बॉक्स दिखता है। यहाँ देखिए डायमेंशन में यहाँ पे एम एम में दिया हुआ है, ये तो सेट किया हुआ है, यहाँ पे एम एम में, मिलीमीटर में है। और उसके बाद दूसरा मान लेते हैं यहाँ पे देखिए रूलर, ये जो स्केल है अगर ये नहीं है, दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ व्यू में जाइए, यहाँ पे देखिए रूलर शो करेगा। देखिए यहाँ पे रूलर होगा, इस जगह पे देखिए हाइड रूलर्स है। अगर यहाँ पे अगर इसमें हाइड कर देता हूँ तो चला गया, ऐसे लाते हैं शो रूलर्स। अगर नहीं है तो वहाँ रूलर्स पे ये ये जो रूलर है ये आपका हॉरिजॉन्टल रूलर है। यहाँ पे आप माउस पॉइंटर रखिए और राइट क्लिक करेंगे तो देखिए inches, inches, decimal, millimetres, picas, इस तरह का देखिए यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट दिया हुआ है, लेकिन कहीं भी आपको Centimetre Centimetre का यूनिट नहीं दिया हुआ है। इधर भी सेम टू सेम, इधर भी देखिए, इधर भी सेम टू सेम। अगर वर्टिकल रूलर में जाते हैं, राइट क्लिक करते हैं माउस का, तो सेम वो ऑप्शन उभर कर आता है, inches, inches, decimal, millimetres, picas, ये सब शो कर रहा है, लेकिन कहीं भी Centimetre का नहीं दिया हुआ है। तो इस सूरत में हम लोग करेंगे क्या करेंगे, मान लेते हैं आपको कोई आपको कोई ऐड मिला है या आपको कोई डिज़ाइन मिला है पर्टिकुलर, उसका साइज आपको बोला गया। फॉर एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं टेन Centimetre बोला है चौड़ाई और उसका हाइट, जैसे बॉक्स अगर लेते हैं हम लोग, यहाँ पे इसे थोड़ा सा मैं एक्चुअल साइज कर देता हूँ। जैसे मान लेते हैं ये जो एक साइज हम लोग बॉक्स, एक बॉक्स ड्रॉ किया मैंने। अब मान लेते हैं कोई आपका ऐड है, कोई डिज़ाइन है जिसमें बोला गया है आपको 10 Centimetre, 10 Centimetre इसको चौड़ाई विड्थ होना चाहिए और मान लेते हैं 5 Centimetre इसका हाइट होना चाहिए। तो क्या करेंगे इस सूरत में हम लोग करेंगे तो क्या करेंगे, और जब ये कंट्रोल पैलेट में ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मिलीमीटर्स में शो कर रहा है। तो अगर मान लीजिए मिलीमीटर्स, तो यहाँ से हम इंचीज तो कर दे रहे हैं, देखिए इंचीज में यहाँ पे इंचीज आ जा रहा है। लेकिन रहा सवाल ये आपका इंचेस में शो कर रहा है। लेकिन रहा सवाल Centimetre के लिए क्या करेंगे, तो इसका बेस्ट मैं आपको सोल्यूशन यही कहना चाहूँगा कि देखिए आज आज का जो समय हर किसी के पास स्मार्टफोन है, प्लस उसमें नेट अवेलेबल है, तो बहुत ही सिंपल तरीका मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको करना क्या होगा। तो उसके लिए चलिए, तो उसके लिए आप गूगल में जाना होगा, अपने वेब ब्राउज़र को ओपन कीजिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे करेंगे। 10 Centimetre चौड़ाई और 5 Centimetre उसका हाइट, तो उसके लिए क्या करते हैं। अब आपको करना क्या है, अपने वेब ब्राउज़र में जाइए, चाहे वो क्रोम हो चाहे मोजिला हो। तो यहाँ पे देखिए वेब ब्राउज़र में मैंने गूगल में सर्च करूँगा, ये मैंने गूगल को, ये देखिए। अब करना क्या है आपको, सिंपल है, कुछ नहीं करना है। ये देखिए मेरा गूगल खुल गया यहाँ पे। अब गूगल के सर्च बॉक्स में आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है, जैसा मैंने आपको बोला था कि 10 Centimetre, मान लीजिए चाहिए आपको 10 Centimetre, तो यहाँ पे 10, देखिए यहाँ पे 10 लिख दीजिए, उसके बाद यहाँ पे Centimetre लिख दीजिए। यहाँ पे देखिए 10 सेंटीमीटर्स टू इंचेस लिखा हुआ, देखिए यहाँ पे 10 सेंटीमीटर्स टू इंचेस पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के साथ देखेंगे यहाँ पे 10 सेंटीमीटर्स टू इंचेस लिखने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑटोमेटिकली देखिए यहाँ पे गूगल की तरफ से देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आ गया, कन्वर्सन के लिए आ गया। यहाँ पे देखिए लेंथ दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए Centimetre लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे 10 Centimetre ऑलरेडी मैंने लिखा है 10 सेंटीमीटर टू इंचेस। यहाँ पे देखिए 10 Centimetre बराबर कितना इंच होता है, देखिए यहाँ पे 3.93701, देख लीजिए ध्यान से, 10 Centimetre बराबर 3.93701। उसी तरह मान लीजिए 5 Centimetre, मैंने हाइट के लिए बोला है 5, तो यहाँ पे लिख दीजिए 5। देखिए यहाँ पर 5 centimetre equal to 1.9685। जितना का भी मान लेते हैं आप, मान लीजिए जितना का भी Centimetre आपको बोला गया, जिस साइज का भी बोला गया, तो पहले Centimetre देख लीजिए आप कितना, मान लीजिए 10 Centimetre बाई 5 Centimetre का आपको साइज बोला गया है, तो सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे अगर 10 लिखते हैं, देखिए यहाँ पे 10 centimetre by 3.9370 inches, ये याद रखिए। उसकी उसी तरह 5 लिख दीजिए यहाँ पे 5, ईजी है। 5 लिखा मैंने, 5 Centimetre बराबर nine point sorry one point nine six eight five. अब क्या कीजिए, अब मैं आपको दिखाता हूं कि आपको अब करना क्या है। चलिए अब दिखाते हैं, अब वापस हम लोग अपने pagemaker में जाते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं अब आप क्या करना होगा। अब जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा adobe pagemaker खुला हुआ है। जैसा मैंने आपको बताया है कि चौड़ाई जो हमें चाहिए वो 10 Centimetre चाहिए, हाइट जो चाहिए वो 5 Centimetre चाहिए, चाहे जितना का भी आपको रिक्वायरमेंट रहे। तो फिलहाल मैं एक छोटा सा एग्जांपल के लिए मैंने आपको बताया था कि विड्थ जो चाहिए 10 Centimetre, हाइट जो चाहिए 5 Centimetre. तो जो बॉक्स मैंने ड्रॉ किया हुआ है, जैसे मान लेते हैं ये बॉक्स नहीं भी अगर ड्रॉ करते हैं, नॉर्मल से एक बॉक्स ले लेते हैं हम लोग।
ये मैंने बॉक्स ले लिया। अब इसको मुझे 10 centimetre करना है, लेकिन ये जो हाई अभी फ़िलहाल प्रेजेंट इसमें इंचेस में है, तो हमें जैसा मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे, जैसे मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे 10 centimetre बराबर 3.93701, तो अब आपको इंचेस में सिर्फ 3.93701 इसको टाइप करना है। तो इसको हम लोग टाइप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आपका कंट्रोल पैलेट ये देख सकते हैं, मेरा कंट्रोल पैलेट खुला हुआ है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ जो W है मतलब विड्थ है 10 centimetre, तो यहाँ पे 3 पॉइंट आपको लिखना है, तो यहाँ पे इसे सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे लिखिए 3 लिख दिया मैंने, पॉइंट के लिए फुल स्टॉप दिया, उसके बाद 93701 देख लीजिए 3.93701 मतलब 10 centimetre बराबर कितना होता है 3.93701 जो मैंने गूगल में आपको दिखाया था। उसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए। अब जैसे इंटर प्रेस करेंगे यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस नजर आएगा। देखिए मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करता हूँ, ये मैंने इंटर प्रेस कर दिया, ये देखिए मेरा वो हाइट यहाँ पे देख सकते हैं हो गया। यहाँ पे देखिए ये वाला, इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ देखिए यहाँ पे देखिए 3.93701, अगर नहीं दिख रहा है फिर से मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे सिंपल है, 3.7 लिख दिया मैंने, सॉरी 3.9, उसके बाद 3 फिर 701 लिख दिया मैंने, उसके बाद इसे मैं इंटर प्रेस कर दिया, ये चौड़ाई हो गया। अब यहाँ पे हाइट के लिए बोला गया, तो हाइट मैंने जैसा आपको बताया था यहाँ पे देखिए पर हाइट है 5 centimetre बराबर कितना दिया 1.9685, वन देखिए यहाँ पे 5 centimetre बराबर 1.9685। तो यहाँ पे करना क्या होगा हाइट के लिए, अगेन ये नीचे वाला देखिए हाइट के लिए है, तो यहाँ पे गया, इसे सिलेक्ट करता हूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ 1 पॉइंट मतलब फुल स्टॉप 9685 मैं लिख दिया, देखिए 9685 यहाँ पे देख सकते हैं 9685 लिखा है मैंने। उसके बाद मैं इसे इंटर प्रेस कर दूंगा, देखिए ये देखिए ये मेरा देख लीजिए यहाँ पे centimetre में हो गया, देखिए यहाँ पे ये देखिए ये हाइट हो गया, सिंपल है, इस बहुत ही सिंपल है। तो ये ऐसे आप कन्वर्सन करके वो उसका साइज वगैरह आप ले सकते हैं। ये सिंपल तरीका है, मतलब इंचेस को आपको कुछ नहीं करता है, करना इंचेस को ही आपको centimetre में कन्वर्ट कर देना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ एग्जांपल के तौर पे, यहाँ पे देखिए सिंपल है, देखिए यहाँ पे 10 centimetre बराबर 3.93701 दिया हुआ, उसी तरह यहाँ पे आपको यहाँ पे 5 centimetre में दिया है equal to 1.9685। Simple है, आपको कुछ नहीं करना है, बस नॉर्मल से आपको pagemaker में जाना है, उसी कन्वर्जन के लिए यहाँ पे फाइल में जाइए, न्यू में जाइए, उसके बाद यहाँ पे ओके कर दीजिए, उसके बाद इसे राइट क्लिक करके एक्चुअल साइज ले लीजिए और यहाँ पे इसे राइट क्लिक करके इंचेस कर लीजिए, इसको भी आप राइट क्लिक करके इंचेस कर लीजिए। करने के बाद अब जैसा जितना भी चाहिए, मान लीजिए ट्वेंटी बोला जाए तो गूगल में जाके ये बॉक्स ले लीजिए और यहाँ पे जो पोर्शन है कंट्रोल पैलेट है आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं है, बस आपको वहाँ पे गूगल में जाना है, जितना बोला जाएगा आप उस हिसाब से इसमें पुट कर दीजिए। उसके बाद ये आपका बॉक्स ये साइज तैयार हो जाएगा। I hope थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता होगा लेकिन ईजी है, अगर आप थोड़ा करेंगे तो दिक्कत नहीं होगा। ये सिंपल तरीका है, आप इंचेस को आ, Centimetre में कन्वर्ट कर लीजिए, उसके बाद आप काम कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ फिर से कमेंट कीजिए, मैं और भी तरीका बता दूंगा कि और दूसरे तरीके से भी आप कर सकते हैं, चाहे वो आप उसे Centimetre को मिलीमीटर में मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। और मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।